हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ KalejiMasala की रेसिपी। बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस रेसिपी है। Kaleji fry तो आपने कई बार खाई होगी, पर आज हम इस रेसिपी को ग्रेवी स्टाइल में बनाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की मज़ेदार रेसिपी। कलेजी को फ्राई करने के लिए यहाँ मैंने एक पैन ले लिया है। इसमें हम दो चम्मच तेल डालेंगे। तेल जैसे ही गर्म हो जाए तब इसमें कलेजी डालेंगे। कलेजी को मैंने अच्छे से वॉश करके पीसेस में कट कर लिया है। ये लगभग आधा किलो 500 ग्राम कलेजी है। कलेजी को अच्छे से उलट पलट कर चारों तरफ से फ्राई करें। कलेजी को हमें तब तक फ्राई करना है जब तक कि कलेजी का सारा पानी ड्राई हो जाए। इसे हमें पाँच से छः मिनट तक फ्राई करना है। इसे फ्राई करते हुए मुझे पाँच से छः मिनट हो चुके हैं और ये अच्छे से फ्राई हो चुकी है। इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। चलिए अब हम मसाला बना लेते हैं। ग्रेवी बनाने के लिए एक कढ़ाई में दो बड़े चम्मच तेल डालें। तेल जैसे ही गर्म हो जाए तब इसमें दो मीडियम साइज़ प्याज को कट करके डालेंगे। प्याज को हमें एक से दो मिनट तक मीडियम फ्लेम पर पकाना है जब तक कि प्याज थोड़ी सॉफ्ट हो जाए। प्याज का कलर थोड़ा चेंज हो चुका है और प्याज भी थोड़ी सॉफ्ट हो गई है। इस स्टेज पर हम डेढ़ चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे। अदरक लहसुन के पेस्ट को हमें तब तक पकाना है जब तक कि इसका कच्चापन निकल जाए। प्याज ऑलमोस्ट कुक हो चुकी है। अदरक लहसुन के पेस्ट को भी हमें अच्छे से कुक कर लेना है। अब हम इसमें दो मीडियम साइज़ टमाटर बारीक कट करके डालेंगे। टमाटर को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और प्याज के साथ थोड़ा भून लेंगे। इसे हमें एक से दो मिनट तक पकाना है जब तक कि टमाटर थोड़ी सॉफ्ट हो जाए। टमाटर थोड़ी सॉफ्ट हो चुकी है। अब हम इसमें पाउडर मसाले ऐड करेंगे। एक चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर, इससे ग्रेवी का कलर बहुत ही बढ़िया आएगा। एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच जीरा पाउडर और एक चम्मच तंदूरी मसाला ऐड करेंगे। सारे मसालों को प्याज और टमाटर के साथ मिक्स कर लेंगे और थोड़ा भूनेंगे। एक से दो मिनट तक मसालों को अच्छे से भूनना है। या हम पानी यूज़ नहीं करेंगे मसाला भूनने के लिए। चम्मच की मदद से थोड़ा मैश कर लेंगे और ढक कर तीन से चार मिनट तक पकाएंगे। तीन से चार मिनट हो चुके हैं मसाले को भूनते हुए। चलिए चेक कर लेते हैं। ये देखिए सारे मसाले, प्याज, टमाटर कितनी अच्छी तरह से भुन चुका है। ऑयल भी सरफेस आउट हो चुका है। इस स्टेज पर हम एक कप दही ऐड करेंगे। दही को मसालों में अच्छे से मिलाना है और दो से तीन मिनट तक भूनेंगे। दही डालने से ग्रेवी बहुत ही क्रीमी हो गई है और ऑयल भी रिलीज़ होने लगा है। अब हमने जो Kaleji fry करके रखी है वो भी हम ग्रेवी में ऐड कर देंगे। इसे ग्रेवी में अच्छे से मिक्स करेंगे और एक से दो मिनट तक भूनेंगे। ग्रेवी में बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। कलेजी अच्छे से भून रही है।
इस स्टेज पर हम एक चम्मच चिली फ्लेक्स और नमक डालेंगे। नमक आप अपने स्वाद अनुसार डालें। साथ ही इसमें आठ से दस पुदीने के पत्ते तोड़कर डालें। पुदीने के पत्ते डालने से कलेजी का टेस्ट और भी बढ़ जाएगा। और लास्ट में बारीक कटा हुआ फ्रेश हरा धनिया डालकर थोड़ा मिक्स कर लेंगे और तीन से चार मिनट तक भूनेंगे। कलेजी को हम जितना अच्छे से भूनेंगे उतना ही कलेजी में सारे मसालों का फ्लेवर आएगा और कलेजी ड्राई नहीं लगेगी। कलेजी को हमने अच्छे से भून लिया है, ऑयल भी सरफेस आउट हो चुका है। अब बस आधा ग्लास पानी ऐड करेंगे। कलेजी को सात से आठ मिनट तक कुक करेंगे। सात से आठ मिनट हो चुके हैं, चलिए चेक कर लेते हैं। बहुत ही बढ़िया लग रहा है, कलेजी बहुत ही अच्छे से कुक हो चुकी है, बहुत ही बढ़िया खुशबू भी आ रही है। अब बस दो हरी मिर्च स्लिट करके ऐड करेंगे, आधा चम्मच गरम मसाला, थोड़ा क्रश किया हुआ कसूरी मेथी, इससे ग्रेवी का टेस्ट और भी बढ़ जाएगा। साथ ही इसमें थोड़ा बारीक कटा हुआ फ्रेश हरा धनिया डालकर मिक्स कर लेंगे। KalejiMasala fry तैयार है। बहुत ही ज़्यादा टेम्पटिंग लग रहा है, एकदम टेस्टी और डिलीशियस KalejiMasala बनकर तैयार हो चुका है। दावत में मेहमानों को ये KalejiMasala बनाकर खिलाएं, मेहमान उंगलियां चाटते रह जाएंगे। रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि आपको मेरे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। Thanks for watching.